अब अगर एक कंप्यूटर का पूरा स्कीमेटिक आपको बताऊं तो यहां पर होता है इनपुट, ये इनपुट है, ये है आउटपुट, और बीच में इसमें प्रोसेसिंग हो रही है। तो जब तक आप इनपुट नहीं देंगे ये ये क्या काम कर लेंगे, ये तो व्यर्थ रहेंगे, इनका कोई काम तो होगा नहीं। तो इनपुट देने का के कई सारे तरीके हैं। माउस से आप इनपुट दे सकते हैं, जॉयस्टिक से दे सकते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है आपका keyboard. ऐसा बोर्ड जिसमें कीज होते हैं। तो ये जो keyboard मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं, ऐसी keyboard होता है। आजकल वर्चुअल keyboard आ गया है। अगर आप मोबाइल पे देखें तो आप अपने उंगली से, अपने फिंगर से आप एंट्री कर सकते हैं, तो वो भी पॉसिबिलिटी है। तो keyboard एक इनपुट डिवाइस है जिससे आप टेक्स्ट यानी कि अक्षर, नंबर और तरीके कई तरीके के कमांड इनपुट कर सकते हैं। और जैसे आप इनपुट करेंगे कमांड, वो कंप्यूटर उस तरीके से काम करेगा। इस keyboard में क्या-क्या होता है मैं आपको दिखा रहा हूं। सबसे पहले आपको बताऊंगा कि यहां पर एक फंक्शन की होती है। तो ये फंक्शन की है। इस फंक्शन की में देखिएगा ये F1 से लेकर F12 तक करीब होती है। ये इसलिए हर एक प्रोग्राम के हिसाब से अलग-अलग काम करती है। जरूरी नहीं है कि ये एक ही काम करे। जैसे नॉर्मली देखा गया है कि जो F1 अगर आप दबाते हैं तो जो भी आपने सॉफ्टवेयर खोल रखा होगा वहां पर उसका हेल्प खुल जाएगी, तो उसकी हेल्प खुल जाती है इस F1 से। ऐसे तमाम तरीके के फंक्शंस के काम हैं। कई कीबोर्ड्स, कई क्वर्टी keyboard होती है, कई ASDF keyboard होता है, अलग-अलग तरीके के keyboard होते हैं। लेकिन नॉर्मली आपको keyboard में कंट्रोल कीज मिलती है। कंट्रोल कीज क्या होती है, जैसे आपको मैं यहां दिखाना चाहूंगा, शिफ्ट स्पेस बार कंट्रोल, ये देखिए ये जो आपका है कंट्रोल है इस तरीके से, और आपको स्पेस बार यानी कि ये जो सबसे लंबी की है इसमें वो आपकी स्पेस बार है। शिफ्ट है, शिफ्ट को दबा के आप मतलब शिफ्ट के साथ कई कीज का कॉम्बिनेशन है तो कंट्रोल होता है। ऑल्ट है, ये कैप्स लॉक है, आपका अक्षर बड़ा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, मतलब आपको अपर केस में देना है कि लोअर केस में देना है। टैब जो होता है चार स्पेसेस के बराबर होता है, वो टैब दे सकते हैं आप। इनको हम कंट्रोल की कहते हैं। एंटर की की जहां तक बात आती है, एंटर जैसे ये जो दूसरी बड़ी की अगर आप देखें तो एंटर है, थोड़ा सा ये स्ट्रेट नहीं है, ये एल शेप में है। एंटर जो होती है, कोई भी काम आप करते हैं उसके बाद एंटर मारने पर कंफर्म करते हैं। तो कन एंटर के बहुत सारे काम है। अगर आप कहीं कुछ लिख रहे हैं तो एंटर करेंगे तो नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगा। जब कोई कमांड को कंफर्म करना है तो एंटर की का काम होता है इसमें। तो ये जो keyboard है ये एक इनपुट डिवाइस है और इसमें तमाम तरीके की की होती है जिनके अलग-अलग काम है। फंक्शन की मैंने आपको बताया, कंट्रोल्स की मैंने आपको बताया और एंटर की आपको बताया। थोड़ा आगे बढ़ेंगे इसमें तो आप देखेंगे कि इसमें पंक्चुएशन की है। जैसे अंग्रेजी में पंक्चुएशन होती है, कहीं भी आप लिखोगे तो आपको पंक्चुएशन मार्क डालना होगा। उसके लिए colon, semi colon, question mark होगा, सिंगल कोड होंगे, डबल कोड होंगे, तो उसको भी देख लेते हैं। यहां पर आप देखेंगे अलग अलग जगह है, जैसे ये आपका कॉमा है, ये आपका कोलन है, या डबल कोट्स है, सिंगल कोट्स है, ऐसे तमाम तरीके के यहाँ पर आपको पंक्चुएशन मार्क्स मिल जाएंगे। कई ऐसे पंक्चुएशन है जो आपको शिफ्ट दबा के, एक की में जो ऊपर की चीज होती है वो शिफ्ट दबा के आएगी और जो नीचे वाली वो वैसे ही आ जाएगी। नेविगेशन की, नेविगेशन का की का मतलब होता है मूवमेंट करना, यहाँ जाना, यहाँ जाना, इधर जाना, डॉक्यूमेंट में या आपके ब्राउजर में। तो उसके लिए home and page up, page down, ये जो आपके अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये सारे नेविगेशन कीज होती है। और मान लीजिए आप कुछ कुछ लिख रहे हैं यहाँ पे, आप एकदम से फर्स्ट पे आना चाहते हैं, इनिशियल पे, या फिर एंड पे आना चाहते हैं, या एक पेज आपके मान लीजिए सौ पेजों पे काम कर रहे हैं, आपको ऊपर वाले पेज पे जाना है, नीचे वाले पेज पे आना है, उसके लिए आप क्या करेंगे? उसके लिए आपके पास नेविगेशन की है। नेविगेशन का मतलब होता है यात्रा, मोशन, मूवमेंट। तो यहां पर आपको मैं दिखाना चाह रहा हूं, ये नेविगेशन की, नेविगेशन की है, मिक्स मिक्सचर है, सारी नेविगेशन की नहीं है, लेकिन इसमें आप देखेंगे कि इधर जाना उधर जाना, नेविगेशन के लिए ये सब यूज होता है। ऐसी कमांड कीज है। कमांड कीज में क्या आएगा आपका, जैसे इंसर्ट करना है, मान लीजिए आपने ए पी के लिखा, अब पी की जगह आपको डी करना है, तो आप यहां लाके इंसर्ट करिए और इसकी जगह डी टाइप कर दीजिए, ए डी के हो जाएगा। ऐसे आपको अगर डिलीट करना है, मान लीजिए ए पी के है, यहां कर्सर आएगा, बैक स्पेस करेंगे तो के हट जाएगा, यहां कर्सर रखेंगे अगर आप और डिलीट दबाएंगे तो पी हटेगा। ध्यान रखिएगा, बैक स्पेस पीछे का हटाता है, डिलीट जिस पॉइंट पर रखेंगे उसके आगे का हटाता है। तो डिलीट है, बैक स्पेस है, ये कमांड कीज है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूं। अभी पहले विंडोज की भी दिखा देता हूं। विंडोज की मतलब सीधा आपका विंडोज का स्टार्ट मेन्यू ओपन करेगा ये। तो कमांड की आपका, जैसे यहां देखिए, ये आपका, जैसे मैंने कहा ये कॉम्बिनेशन है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका डेल डेल की भी है, और जैसे मैंने आपको बताया कमांड की में आपका डेल है, बैक स्पेस है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपके अवेलेबल है। बैक स्पेस भी यहाँ पर है, और मतलब बेसिकली डॉक्यूमेंट में काम करने के लिए और साथ में आपके किसी सॉफ्टवेयर में काम करने के लिए ये अलग-अलग कीज़ है, अलग-अलग जगह पे काम करती है। अब।